हे फ्रेंट्स तो क्विक रिवीव में बात करते हैं फाइनली MX प्लेयर पर लीज हुई सीरीज आश्रम के सीजन 3 को जिसके टाइटल को कॉंट्रवर्सी के चलते बदल कर एक बदनाम आश्रम 3 रख दिया गया है जिसके हिसाब से इस सीरीज का सीजन 3 भी पूरी तरीके से सेट किया गया है यानि टाइटल की तरह कहानी को भी थोड़े से अपग्रेट के साथ सीजन 1 और सीजन 2 से ही उठा कर दाला गया है और एक अच्छी खासी लंद के 10 अपिसोड का शो आपके सामने प्रेजेंट कर दि इस शो की हाइप को ध्यान में रखते हुए सीजन 4 के भी दर्वाजे खोल दिये गए है और अब मुझे नहीं पता क्या आगे ये शो और कितना लंबा चलेगा क्योंकि अब कहानी के हिसाब से देखने में तो मुझे लगता है कि और आगे शो को बढ़ाना चाहिए बलकि ऑ पम्मी को हासिल करने की और पम्मी उनकी पहुच से दूर चली गई है तो सीजन 3 में क्या बाबा पम्मी को पकड़ने में कामयाब होते भी है या नहीं और जो आने वाला खत्रा उनके सर पर मंड़ा रहा है उससे वो किस तरीके से डिल करेगे बाबा का पास्ट क्या है और ह इसा नहीं कि ये सीरीज मेरी नजर में टाइम वेस है तो आपको भी वैसी ही लगे क्योंकि अगर इसे मास ओडियंस के हिसाब से देखा जाए तो उनके हिसाब से स्टोरी काफी अच्छी खासी चल रही है इट मीन्स के मास ओडियंस को ये शो अब भी उतना ही जादा एंट खड़ी कर देगी जिससे एगरी करते हुए मैं भी सीरीज को सीधे सीधे सी की कैटिगरी में रखूंगा क्योंकि जो कुछ भी चीजे इस सीरीज में काफी ट्विस्ट अंटरंस के साथ दिखाई जा रही है वैसी चीजे मैंने पहले भी बहुत बार बॉलिवड में बनते ह बहुत कुछ पड़ रखा है बस अच्छी बात यह है कि उन्हें इस सीरीज में बहुत ही अच्छी तरीके से पिक करकर लोगों के एक अच्छा एंटरेटेनिंग शो प्रोवाइट किया जा रहा है जो फिलहाल तो मेरे लवल का बिल्कुल भी नहीं क्योंकि अब इस वज़ है चंदन रॉय के भुपा को छोड़ कर तो वो सभी के सभी स्टूपिड ही है क्योंकि उनके पास जैसिक मैंने कहा करने के लिए इतना जादा कुछ भी नहीं है रीजन है बाबा के सामने उनकी सारी के सारी चाले हर बार उल्टी ही पड़ती है बाकी अब अगर इसके सीजन देख रखे है तो वो भी थोड़ा थोड़ा क्योंकि बेंच वाच करने जैसा ये शो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगा है बाकी सीजन वन और सीजन टू की तरह आप इस शो को फैमिली के साथ बैठ कर नहीं देख सकते इस कहला आप मर्जी आपकी है क्योंकि मेरा सेजे देख बहा है क्योंकि मेरा सेजे बेंच देख सकते इस कह ए विस्ट रहा है क्योंकि भी जाप एच करने भी दो देख सकत दू़ा को इसे कहला है लगा है